लोक फुरियर टेलिवेजन और फिल्म अभिनेता सिदर्थ सुकला का हार्ट अटेक से निदन हो गया है उनकी उम्रों 40 साल थी उन्हें मुंबई के कपूर अस्पताल में आकरी सांस ली फुलिस का कहना है कि सिदर्थ सुकला की पोस्टम रिपोर्ट का इंतजार है और उनके साथ रहने वाले लोगों के वयान लिये जाएंगे मुंबई पुलिस की टीम कपूर अस्पताल पहुँच चुकी है दिवगंत सिदर्थ की बेहन और जिज़ा भी अस्पताल पहुँचे है कॉमेडिन कपिल सर्वा ने सिदर्थ सुकला के मौत को दिल तोड़ने वाली खबर बताया है की दो फेर वारबच कर 30 मिट सिदर्थ सुकला का पोस्ट मटन होगा गेर तलाभे की सिदर्थ सुकला वीग बोस 13 के विजिता थे वो अपने पीछे अपनी माँ और दो विवानों को छोड़ कर गए हैं उनके निधन से टेलिविजन जगत में सोक की लहर दोड़ गई हैं पीटी आई की मुताविक उन्हें अस्पताल में मुरुत अबस्ता में लाए गया था उन्हें एक मोडल के रूप में अपने केरित की सुरात की थी इसकी बाद उन्हें टेलेविजन सो बावुल का आगण चूटेना में मुख्य भूई का मिली थी बाली का बदू ने उन्हें घर घर परसित कर दिया था सितार सुगला को साल 2005 में गलेडरक्स मेनहट में विश्व के सर्बस रेष्ट मोडल प्रोसकर रसेश नबाजा गया था टीवी सो बाली का बदू के लोगफ्री फेस होने के लिए उन्हें साल 2012 में गोल्डेन फेटल आवर्ड दिया गया था सितार को आई टीए ने बर्ष 2013 में टीवी सो बाली का बदू के लिए बर्ष के सर्बस रेष्ट कलाकार का प्रोसकर दिया था उन्हें साल 2015 में फिल्म हप्टी सर्मा के दुलने के लिए स्टारडस्ट प्रोसकर दिया गया था उनका जन्म 12 दिसम्बर 1980 को मुंबई में हुआ था एक रिपोर्ट के मुताबिक उनकी कूल संपति करिब 2 मिलियन डोलार है टीवी सो के अलावा उनकी कमाई का मुख्य सोर्स विग्यापन और ब्रांड एंडर स्मेट थे कुछ रिपोर्ट का कहना है कि वो एक वॉलिवूड फिल्म के लिए लगभक एक करोर रुपे लेते थे बताया जाता है कि सिधार्थ टीवी सो के फ्रती एपिसोड के लिए लगभक 2 लाख रुपे चार्ज करते थे उनके बारे में कहा जाता है कि उनको लगजरी लैप जीने का सोक था सिधारत की मौत पर फिल्म और टीवे जगत ने अपनी सोक संवेदनाय व्यक्त की है अपनिता मनज़ बाचपई से लेकर कॉमेडियन सुनिल गरबर तक कई अपनिताओं ने उनके मौत पर दुख जताया है लोक फुरियर